वेलकम बैक टू रिशमेस किचन मंत्रा हुपी हुआ वेल आज मैं आपके साथ कतला फिश की एक रेसिपी शेयर करूंगी यह रेसिपी वर्स पिंगुल में बहुत ही ज़्यादा फेमस है और यह खाने में भी बहुत डेस्टी है तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं लास्ट में भी कुछ इंग्रिटेंस एड़ करूंगी जो इसकी फ्लेवर को और भी एंहेंस करेगा तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा अगर आप मेरे चैनल पे हाज फस टाइम विसिट कर रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजए और विल बटन प्रिस कर लीजए नए रेसिपी के अपडेट के लिए कतला कलिया की इस रेसीपी को बनाने के लिए मैंने चार पीस कतला माच यानि की कतला फिश के चार पीस ले लिया है अब मैं इसमें एट कर दूँगी थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर तो मैंने यहाँ पर हाप टीसपून टर्मरिक पाउडर लिया है और मैं इसमें एड़ कर रही हूँ 1.5 teaspoon salt अब turmeric और salt से मैं फीश को अच्छे से coat कर लूँगी कतला कलिया बनाने के लिए आप कतला फीश की पेट याने की जिसको पेटी बोलते है उसको भी यूज कर सकते है या तो फी रोहू फीश का भी यहाँ पे इस्तिमाला कर सकते हैं salt और turmeric से फीश को कोट करने के बाद मैं यहाँ पे 1.5 tablespoon mustard oil ले लूँगी और इसको भी फीश के उपर थोड़ा सा spread कर दूँगी अब दसमेट मैं इसे मैयनेट होने के लिए छोड़ दूँगी तब तक मैं यहाँ पे मसाला रेडी कर लूँगी तो उसके लिए मैंने यहाँ पे mixing jar ले लिया है अब मैं उसमें एड कर रही हूँ एक प्याज तो मैंने ही यहाँ पे एक medium-size की प्याज ले लिया है और मैं इसमें एड कर दूँगी चार लहसूंकी कलिया और मैं इसमें एड कर रही हूँ पाच हरी मिर्ची आप आपके टेस्ट के हिसाफ एक चोटा size की टो तो यहां पे यहां पर दाल रही हूँ थनिया पाउडर यानि कि कोरियंडर पाउडर और मैं वन टीस्पून डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर अब इन सारे चीज़ों को मैं अच्छे से एक बार मिक्स करके ब्लेंड कर लूगी तो देखिए मैंने यहाँ पर मसाले को अच्छे से ब्लेंड करके एक फाइन पेस्ट बना लिया है और मैंने यहाँ पर पाच कजु और थोड़ा सा किश्मिष गला लिया है इसको भी मैं पेस्ट कर लूँगी अब मैंने यहाँ पे gas on करके कराई को रख दिया है अब मैं इसमें आड़ कर दूँगी 4 टेबिल स्पून मस्टर्ड ओयल ओयल को यहाँ पे अच्छे से गरम कर लेना है नहीं तो फिश अट करने के बाद कराई में चिपक सकता है और पलटने के टाइम पे फिश टूट भी सकता है तो देखिए ओयल से अच्छे से धुवा निकलने लगा है तो अब मैं फिश के पीसे को इसमें आड़ कर दूँगी लाइट गोल्डन करके मैं फिश को यहाँ पे फ्राई कर लूँगी आप आपके पसंद की सबसे फिश को फ्राई कर लेजिएगा तो देखिए मैं साइट चेंज कर रही हूँ एक साइट से फ्राई हो गया है अब मैं दूसरे साइट को भी ऐसे फ्राई कर लूँगी दोनों तरब से फिश अच्छे से फ्राई हो चुका है अब मैं इसको कराई से निकाल लूँगी फिषए बहुत जौदा डाल करकर फिश करनें से फिश tart हो जाता है .. मैंनी यहां पर फिश को लाइट गोलर करके फिश को ड्रैन आट करने के बाद मैं इसमे कट इम और मैं अब एकटा डाले पीज करने के बाद समिल का हुआ में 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 मसाले को एड़ कर दिया है और उसे के साथ में गयस के फ्लेम को ऐसे प्याले में में मापकुव 2 मीधृ और में मैं में 0-5-2 दिया करें बड़ काज़ को आप इसे सकीप कर सकते हैं लेकिन आज हम से हलवाई स्टायल में या तो फिर आप इसे वेडिंग स्टायल में भी बोल सकते हैं बना रहा है तो इसको थोड़ा सा हम रीच करने के लिए इसमें काजु किसमिस के पेस्ट को एड करें इससे थोड़ा ज्यादा बढ़ता है तो इस मसाले को भी मैंने 4-5 मिट के लिए लो तो इसमें अन्य इसमें रख यह बाद करना है नहीं तो दए पर चाइंगा अब मैं अच्य से शाज़ए म मिक्स कर दूँङ तो नहीं अच्छे से मिक्स कर दिया है अब इसमें कर दूंगी तो में यहां पे 1 टीस्पून सांट ंग कर रहे हूं आप आपकी टेस्ट के हिसा और अब में इसमें आइड कर दूँगी थोड़ा सा शुगर यह एकदम ऑप्शनल है लेकिन टेस्ट को थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए मैं यहां पे थोड़ा सा हाफ टीजपूल मैं यहां पे सुगर आड़ कर रही हूँ सब कुछ मिक्स करने के बाद देखिए यहां पे मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है इसमें से पूरा ओयल रिलीज हो चुका है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया है और अब मैं इसमें एड़ कर दूँगी गरम पानी इस रेसीपी में ग्रेवी थोड़ा सा थिक बनता है तो इसलिए मैं यहां पे एक काफी गरम पानी डाल रही हूँ अब मैं इसे cover कर दूँगी और 2 मिनिट के लिए इस gravy को cook करूँगी तो यहाँ पर मैंने 2 मिनिट low flame में इस gravy को भी cook कर लिया है तो देखिए gravy अच्छे से cook हो गया है अब मैं इसमें fry किया हुआ fish के pieces को add कर दूँगी इस recipe में low medium flame में हम मसाले को जितना अच्छे से cook करेंगे ग्रेवी उतना ही tasty बनेगा तो अब मैं इसे अच्छे से एक बार mix कर दूँगी और मैं इसे 5 मीट के लिए फिर से low flame में cover करके cook करूँगी तो यहाँ पर 5 मिनिट हो चुका है तो आप देखिए यहाँ पर ग्रेवी भी काफी ठिक हो चुका है और आप देख सकते हैं ग्रेवी का कलर भी कितना लाजबब आया है अब मैं इसमें एट कर दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर तो मैं यहाँ पर half teaspoon गरम मसाला एट कर रही हूँ और उसे के साथ में इसमें एट कर दूँगी half teaspoon घी और इसे मैं अच्छे से एक बार mix कर दूँगी सब कुछ यहाँ पर अच्छे से mix हो गया है और यहाँ पर हमारा कतलक अलिया भी बन के ready है अब मैं गैस को turn off कर दूँगी और दो मिनिट के लिए इसे cover करके standing time में छोड़ दूँगी थोड़ी देर बाद आप देखिए यहाँ पर कतलक अलिया एकदम serve करने के लिए ready है तो अगर आपको यह recipe अच्छा लगा तो आप इसे आपके घर में ज़रूर try करें और recipe अच्छा लगा हो तो like और share करना भी ना भूले तो चलिए मिलते फिर कोई नए recipe के साथ